हेलो दोस्तों, cook with shilpa में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाएंगे आधा किलो चना दाल का पुरण, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। अगर आप पहली बार भी पूरण बना रहे हैं तो इस तरह से बनाएंगे तो परफेक्ट ही बनेगा, बिल्कुल नहीं बिगड़ेगा, ना ही पतला होगा ना ही बिगड़ेगा। तो चलिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स आपको फॉलो करनी है जो मैं वीडियो में आगे आपके साथ शेयर करूंगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। शुरू करते हैं। तो पूरण बनाने के लिए यहाँ पर मैंने चना दाल ली है जो आधा केजी है वज़न से, और यहाँ पर मैंने एक पतीला लिया है जिससे नाप कर लिया है तो आधा पतीला है। आप किसी भी बर्तन से नाप कर ले सकते हैं, चाहे एक कटोरी, दो कटोरी, एक ग्लास, किसी भी बर्तन से नाप कर लीजिए। उसे पहले दो तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लीजिए, फिर उसे डालेंगे कुकर में, साथ ही डालेंगे उसमें दाल से तीन गुना पानी डालना है। फिर उसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तेल, उसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और चार से पाँच सीटी आने तक पकाएंगे। तब तक पकाना है जब तक दाल सॉफ्ट पक ना जाए। यहाँ पर मैंने चार से पाँच सीटियाँ आने तक पकाया है। अब दाल को चेक करेंगे, दाल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है या नहीं। अगर दाल सॉफ्ट हो गई है तो ठीक है, लेकिन अगर थोड़ा सा भी दरदरापन है तो उसे फिर से पकाना है तब तक जब तक कि वो सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए दाल अच्छी तरह से सॉफ्ट कुक हो गई है। अब इसमें से जो एक्स्ट्रा का पानी है तो वो निकालना है। उसके लिए जाली वाला बर्तन यहाँ पर मैंने यूज़ किया है, उसमें डालेंगे और उसमें से एक्स्ट्रा का पानी साइड में निकालेंगे जिससे हम आमटी बनाएंगे। तो यहाँ पर जो है पानी हमने निकाल दिया है। अब फिर से हमें इस दाल को पकाना है, तो उसके लिए आप चाहे तो उसी कुकर का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कढ़ाई का यूज़ कर रही हूँ। तो सबसे पहले ये दाल जो है कढ़ाई में डालेंगे और इसमें जो अभी भी मॉइस्चर बचा है, थोड़ा बहुत पानी बचा है, वो भी हमें पूरी तरह से सुखाना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम लो रखेंगे और इसे पहले अच्छी तरह से मिला लेंगे एक आध मिनट के लिए। उसके बाद इसे ढककर चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसमें जो भी थोड़ा बहुत पानी बचा है वो पूरी तरह से कम हो जाएगा और पूरन परफेक्ट बनेगा, पतला नहीं बनेगा। बीच-बीच में इसे मिक्स ज़रूर करना है। चार से पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर ये देखिए, ये पूरी तरह से परफेक्ट रेडी है। पानी जो है अच्छी तरह से सूख गया है। ये प्रोसेस ज़रूर कीजिए वरना पूरन जो है पतला बनेगा। अगर थोड़ा सा भी मॉइस्चर इसमें रहेगा तो पूरन बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा। अब यहाँ पर इसमें हमें डालना है गुड़।
तो यहाँ पर जितनी दाल ली है उतना ही गुड़ लेना है और वो हमें दाल में इस तरह से डाल देना है और अच्छी तरह से मिला लेना है। अगर आप चाहें तो शक्कर का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो गुड़ का ही यूज़ कीजिए। गुड़ हमारी हेल्थ के लिए अच्छा होता है और गुड़ की पूरन पोली हर कोई खा सकता है, यहाँ तक कि शुगर का पेशेंट भी। तो इस तरह से अच्छी तरह से मिक्स कीजिए, मिला लीजिए और शुरुआत में ये थोड़ा सा पतला होगा। अब गैस की फ्लेम बढ़ानी है, मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे मिक्स करते हुए पकाना है। तब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए। शुरुआत में तो ये पतला होगा, ये देखिए इस तरह से। जैसे ही गुड़ अच्छी तरह से दाल में मिक्स होगा इसे टेक्सचर पतला ही आएगा, लेकिन जैसे जैसे हम इसे मिलाते हुए पकाते जाएंगे वैसे वैसे ये गाढ़ा बनता जाएगा। पूरन बनाते वक्त बस आपको दो से तीन बातों का ध्यान रखना है, जैसे कि जैसे ही आप कुकर में या पतीले में दाल पकाने के लिए डालें तो उसमें एक चम्मच तेल ज़रूर डालें, जिससे कि दाल बहुत अच्छी तरह से और जल्दी कुक हो जाती है। दूसरी बात, दाल जो है पूरी तरह से सॉफ्ट होने तक पकाना है, बिल्कुल भी उसमें दरदरापन नहीं रहना चाहिए, तभी पूरन परफेक्ट बनेगा। तीसरी बात, जो दाल में से हम एक्स्ट्रा का पानी आमटी के लिए निकालते हैं तो वो पूरी तरह से निकालना है, उसमें थोड़ा भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है, तभी पूरन जल्दी बनेगा और परफेक्ट बनेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 से 12 मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर मिलाते हुए पकाने के बाद जो है पूरन का टेक्सचर पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे फ्लेवर के लिए आधा चम्मच इलायची पाउडर और इसे भी अच्छी तरह से मिला लेंगे और फिर 3 से 4 मिनट के लिए इसे मिलाते हुए और पकाएंगे ताकि ये और थोड़ा सा गाढ़ा बन जाए। 4 से 5 मिनट के बाद जो है ये और गाढ़ा बनेगा और पूरन बनकर रेडी हो जाएगा। बस आपको इसे मिलाते हुए पकाना है ताकि ये कढ़ाई को ना चिपके। तो 4 से 5 मिनट के बाद जो है आप देख सकते हैं यहाँ पर पूरन का टेक्सचर पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ये देखिए, ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट। अब इसे मैश करेंगे, गैस बंद कर दिया है। यहाँ पर मैंने बड़ा वाला पतीला लिया है जिसके ऊपर ये जाली रखी है, जिसमें हमें इस तरह से पूरन डालना है और इसे मैश कर लेना है। बस ध्यान में रखिए, पूरन गर्मा गर्म है तभी उसे मैश करना है, पूरन को ठंडा नहीं होने देना है, तभी वो फास्ट प्रोसेस होगी। ठंडा होने के बाद भी ये मैश होता है, लेकिन उसे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे ही हम इसे गर्मा गर्म मैश करते हैं तो ये बहुत फास्ट बनता है।
क्योंकि जैसे ही ये पूरन ठंडा होता है तो इसका टेक्सचर पहले से और गाढ़ा बनता जाता है। वो भी मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। अच्छी तरह से सारा पूरन इसी तरह से मैश कर लीजिए। दाल सॉफ्ट कुक होने की वजह से आप देख सकते हैं पूरन में बिल्कुल भी दरदरापन नहीं है। ऊपर आप देख सकते हैं कुछ भी ज़्यादा नहीं बचा है। तो इस तरह से पूरन बनाइए, बस कुछ बातों का ध्यान रखते हुए। तो ये देखिए पूरन कितना अच्छा बना है और कितना गाढ़ा भी है और इसे ठंडा होने के बाद थोड़ा और गाढ़ा बनेगा। तो यहाँ पर तैयार है आधा किलो चना दाल का पूरन, वो भी परफेक्ट बनकर रेडी है। आप भी इस तरह से ज़रूर बनाइए। आपको ये वीडियो कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आपको पूरन बनाते वक्त कुछ प्रॉब्लम आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए वीडियोस के साथ। Thanks for watching.